एक दुल्हन बारात का इंतजार करती रह गई। एक मार्च को उनकी शादी होनी थी, सारी तैयारी हो चुकी थी। लड़की पक्ष बारात का बेसब्री से इंतजार कर रहा था। काफी समय बीत जाने के बाद भी जब बारात नहीं आई तो दूल्हे के भाई ने लड़के के पिता को फोन कर जाना चाहा कि आखिर बारात कहां पहुंची है, जिन पर दूल्हे के पिता ने कहा कि वह बारात की तारीख ही भूल गए। अब वह 10 मार्च को बारात लेकर आएंगे, लेकिन इससे पहले उन्हें स्विफ्ट डिजायर कार देनी होगी। लड़की पक्ष की ओर से पुलिस में शिकायत दर्ज कराई गई है। पुलिस ने केस दर्ज कर मामले की जांच शुरू कर दी। मिली जानकारी के अनुसार मामला हल्दनी के बनभूलपुरा थाना क्षेत्र का है। बरेली रोड निवासी शख्स ने पुलिस को तहरीर देते हुए बताया कि उनकी बहन का निकाह चमोली जिले के रहने वाले नासिर अहमद के बेटे समीर से तय हुआ था। पिछले साल अगस्त में दोनों की सगाई कराई गई थी। सगाई के समय निकाह की तारीख 1 मार्च 2023 की तय की गई थी। दोनों पक्षों के बीच फोन पर बात होती रहती थी। लड़के के पिता ने 150 बारातियों को लाने की बात भी कही थी। युवक ने बहन की शादी के लिए एक लाख रुपए में वैकेंट हॉल बुक किया। बारात के खाने की व्यवस्था व सभी इंतजाम किए। युवक ने पुलिस को बताया कि उनकी बहन को तोहफे में देने के लिए गृहस्थी का सभी सामान भी खरीद लिया था। हालांकि उनकी ओर से स्विफ्ट डिजायर कार की मांग की गई, लेकिन युवक ने आर्थिक स्थिति का हवाला देते हुए गाड़ी देने में असमर्थता जाहिर की थी, जिसे कुछ दिनों बाद उन्होंने शादी से इनकार कर दिया था। दोनों परिवार के बीच बातचीत होती रहती थी। शादी का दिन नजदीक आया और 1 मार्च को दुल्हन पक्ष ने सभी तैयारी पूरी कर ली। वे लोग बारात का इंतजार कर रहे थे। काफी देर हो जाने के बाद जब दुल्हन के भाई ने नासिर अहमद को फोन किया तो उन्होंने कहा कि वह बारात की तारीख भूल गए थे। अब वह 10 मार्च को बारात लेकर आएंगे, लेकिन इससे पहले उन्हें स्विफ्ट डिजायर कार देनी होगी। दुल्हन के भाई ने पुलिस को तहरीर देकर न्याय की गुहार लगाई। उन्होंने कहा कि नासिर अहमद के परिवार ने जानबूझकर उसकी बहन के भविष्य के साथ खिलवाड़ किया है। युवक ने परिवार के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग की है। पुलिस ने तहरीर के आधार पर केस दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।